नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सौरभ शर्मा और आप देख रहे हैं हमारा channel Haryana update daily news. बात करेंगे रेवाड़ी की बड़ी खबरों के बारे में, तो वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए, सबसे पहले बड़ी खबर की दो बाइक में आमने सामने की टक्कर। आपको बताता हूं, अहरोद मोड़ के पास दो बाइकों में टक्कर हो गई। हादसे के बाद बाइक सवार व्यक्ति घायल हो गए तथा उपचार के लिए अस्पताल में उन्हें भर्ती कराया गया। इसके बाद दूसरी बड़ी खबर है कि रेवाड़ी दंपत्ति को कार ने मारी टक्कर। देखिए, बाइक पर पत्नी के साथ बनीपुर चौक स्थित एक होटल से खाना खाकर एक व्यक्ति मतलब दंपति अपने घर वापस आ रहे थे। आपको बता देता हूँ कि जैसे ही वो अपने घर वापस आ रहे थे तो रोड पर पीछे से आ रही कार ने उन्हें टक्कर मार दी, जिससे बाइक सवार जो व्यक्ति है वो घायल हो गया और उसकी पत्नी भी। उसकी पत्नी की मौत हो गई तथा पति बुरी तरीके से घायल हो गया। इसके बाद हादसे के बाद चालक कार सहित मौके से मतलब जो कार चालक था वो अपनी गाड़ी लेके वहां से फरार हो गया। पुलिस ने पोस्टमार्टम के बाद शव परिजनों को सौंप दिया और मामले की जांच शुरू कर दी है। इसके बाद आज की आखिरी खबर आपको बताता हूँ। देखिए, गांव ढाणी सुंदरोज के अंदर एक महिला ने पुलिस में शिकायत दी है। पुलिस में शिकायत देते हुए महिला ने ये बताया है कि वो अपने प्लाट के अंदर जो उपले होते हैं ना, वो पलट रही थी, मतलब उपले बना रही थी। इसके बाद उसका जो पड़ोसी है एक व्यक्ति, वो ट्रॉली में लेके आया जिसमें ईंट भरी हुई थी और उसके प्लाट में ज़बरदस्ती मतलब अंदर लगाने लगा। इसके बाद महिला ने विरोध किया। महिला ने विरोध करा तो उस व्यक्ति ने क्या किया, ईंट उसकी तरफ फेंकी, जो उसके ट्रैक्टर में रखी थी वो ईंट निकाल के महिला की तरफ फेंकी और महिला ने बचाव के लिए जैसे ही हाथ आगे अड़ाया तो महिला के हाथ पर भी चोट लग गई। इसके बाद अब पुलिस ने मामले की जांच शुरू कर दी है। रेवाड़ी की जितनी भी बड़ी खबरें जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। सुबह आठ बजे और रात को आठ बजे आपको रेवाड़ी की बड़ी खबरें मिलेंगी। इसी के साथ धन्यवाद।